Welcome to LeeBykart dropshipping franchise program. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे LEEBYKART का DROPSHIPPING जो franchise का प्रोग्राम है वो काम करता कैसे है। आपको LEEBYKART के DROPSHIPPING franchise मॉडल को समझने से पहले आपको आइडिया होना चाहिए कि एक्चुअल में DROPSHIPPING का काम होता कैसे है। अगर आपको DROPSHIPPING का आइडिया नहीं है कि काम होता कैसे है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार आप DROPSHIPPING का काम आप वीडियोस वगैरह या फिर हमारे एग्जीक्यूटिव से आप लेके और वीडियोस अवेलेबल हैं, आप उनको एक बार चेक कीजिए कि DROPSHIPPING काम होता कैसे है। अगर आपको DROPSHIPPING के बारे में पता होगा तभी आप DROPSHIPPING की franchise काम कैसे करेगी तभी आप समझ पाएंगे। अब हम फर्दर मूव ऑन करते हैं कि LEEBYKART की DROPSHIPPING franchise है वो काम कैसे करेगी। जैसे आप डायग्राम में देख पा रहे हैं, फर्स्ट स्टेप पे customer purchase from the seller store, second step पे seller sends order detail to the supplier. पहले स्टेप पे क्या हुआ, कस्टमर ने ऑर्डर परचेज किया सेलर के स्टोर से। सेलर का स्टोर इसमें AMAOZN का अकाउंट, FLIPKART का, मीशो का या सेलर की अपनी खुद की वेबसाइट हो सकती है। जैसे ही सेलर के पास मैसेज आया कि आपके पास ऑर्डर रिसीव हुआ है, सेलर ने ऑर्डर की डिटेल्स सप्लायर को सेंड कर दी। सप्लायर पहले वाले केस में होता था डायरेक्ट DROPSHIPPING कंपनी, जैसे कि पहले सप्लायर जो डिटेल शेयर करता था, सेलर जो डिटेल शेयर करता था वो डायरेक्ट LEEBYKART को शेयर करता था। बट हमने जो franchise मॉडल स्टार्ट किया है उसमें जो सेलर डिटेल शेयर करेगा वो सप्लायर के साथ में शेयर करेगा। सप्लायर मतलब कि आप जो हमसे जो LEEBYKART की franchise लेंगे वो वो यहाँ सेलर के लिए सप्लायर का काम करेंगे। जैसे ही सेलर की तरफ से सप्लायर के पास ऑर्डर आएगा, सेलर अपना सप्लायर अपना प्रॉफिट मार्जिन अपने पास रखेगा पर्टिकुलर प्रोडक्ट का और ऑर्डर की डिटेल LEEBYKART को फॉरवर्ड कर देगा। That is step number four. LeeBykart ships the order directly to the customer on seller behalf. LeeBykart product, LeeBykart company क्या करेगी, प्रोडक्ट को पैक करेगी, डायरेक्ट डायरेक्ट प्रोडक्ट पैक करके डायरेक्ट कस्टमर के पास डिलीवर कर देगी सेलर के बिहाफ पे। तो ये है आपकी LEEBYKART DROPSHIPPING franchise काम करेगी कैसे, ये एक बेसिक आइडिया है। हम डिस्कस करते हैं how dropshipping franchise can earn. जिसने हमारे साथ हमारी DROPSHIPPING franchise ली, अब वो आगे अर्न कैसे कर सकता है। मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे ही आपने हमारी DROPSHIPPING franchise ली, आप सप्लायर बन गए। आप मतलब कि अपने साथ सेलर्स को ऑनबोर्ड कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई सेलर है जो आपने मार्केटिंग की, उसके थ्रू आपके पास आया, बोलता है कि मैंने AMAOZN पे DROPSHIPPING का बिजनेस स्टार्ट करना है, मैं AMAOZN FLIPKART वगैरह पे सेल करना चाहता हूँ और आपकी DROPSHIPPING सर्विस के थ्रू सेल करना चाहता हूँ। तो उस केस में सबसे पहले जो आपके पास रहेगा, आप DROPSHIPPING ज्वाइनिंग फ़ी और प्लान्स, आप अपने प्लान्स के थ्रू आप आप अपने जो भी है आपके प्लान्स आपने बनाए होंगे DROPSHIPPING के थ्रू, आप उसके थ्रू आप उनको एनरोल करेंगे कि ये हमारे पर्टिकुलर प्लान्स हैं। आप इसके थ्रू कोई भी आप as per your choice, as per their रिक्वायरमेंट, आप उनको सब्सक्राइब कर सकते हैं, ऑब्टेन कर सकते हैं। तो सबसे पहला तो आप drop shipping joining fee and plans के थ्रू आप अर्न कर सकते हैं। जैसे ही उसने आपका प्लान्स लिया, फर्दर क्या होता है, आपने उसका अकाउंट भी क्रिएट करना होगा मार्केट प्लेसेस पे। तो जब आप उनको ऑनबोर्ड करेंगे मार्केट प्लेसेस पे तो उसके थ्रू भी आप अर्न कर सकते हैं। इसके थ्रू जो डिटेल्स में है कैसे आप अर्निंग कर सकते हैं, वो जब आप एनरोल हमारे साथ करते हैं तब हम उसमें आपको डिटेल से बताते हैं। थर्ड आता है, आपने उनको ऑनबोर्ड कर दिया मार्केट प्लेसेस वगैरह पे, आपने उनका अकाउंट क्रिएट कर दिया, उनको फर्दर जब भी ऑर्डर रिसीव होना स्टार्ट होता है, आप पर ऑर्डर पे भी आपका अपना प्रॉफिट मार्जिन रहता है, आप उसके थ्रू भी अर्न करते हैं। फोर्थ आता है डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज। कोई सेलर आपके साथ ऑनबोर्ड हुआ, वो चाहता है कि मैं मार्केटिंग कराना चाहता हूँ, तो आप उसको भी डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज वगैरह ऑफर करके आप अर्न कर सकते हैं। फर्दर वेबसाइट डेवलपमेंट, कोई सेलर बोलता है कि मैं AMAOZN मार्केट प्लेसेस पे तो करना ही चाहता हूँ, साथ में वेबसाइट के थ्रू भी सेल करना चाहता हूँ, या फिर मैं स्ट्रिक्टली मैं, मैं सिर्फ वेबसाइट पे ही सेल करना चाहता हूँ वेबसाइट बना के, तो आप उसको वेबसाइट की सर्विसेज ऑफर करके भी अर्न कर सकते हैं। या फिर कोई सेलर एक्सेप्ट DROPSHIPPING के थ्रू कोई भी आपका अपना होता है जो चाहता है कि मैं अपने पर्सनल प्रोडक्ट की भी वेबसाइट बनवाना चाहूँ, तो आप उसके थ्रू भी वेबसाइट डेवलपमेंट आप उसको ऑफर कर सकते हैं। उसके बाद आता है लीगल सर्विसेज। लीगल सर्विसेज में यह आता है जैसे कि GST registration, GST return filing. तो इसके थ्रू भी जब भी कोई आपके साथ मान लो सेलर आपने ऑनबोर्ड किया है, उसका मार्केट प्लेस पे अकाउंट क्रिएट किया है, तो मंथली जो भी उसकी सेल होंगी तो वो जीएसटी रिटर्न फाइल भी करेगा। जीएसटी कोई नया आपके साथ ऑनबोर्ड करते हो आप, उसको जीएसटी रजिस्ट्रेशन भी चाहिए होगा, तो आप ये सर्विसेज ऑफर करके आप उसको अर्न, आप अर्न कर सकते हैं। उसके बाद आता है एफिलिएट रेफरल। इसमें आप और किसी को भी हमारी जो सर्विसेज है ये आप ऑफर कर सकते हो। जब कोई आपके जो आप जिसको आप रेफ़र करते हो, कोई भी सक्सेसफुल रेफ़र होता है तो उसके बेसिस पे भी आप आपको हमारे थ्रू आप अर्न कर सकते हैं। अब जो मैंने आपको बताया है कि आप जो भी आपका जो सेलर होगा उसको जो DROPSHIPPING ज्वाइनिंग फ़ी रहेंगी, उसको ऑनबोर्डिंग करेंगे, रेफरिंग प्रोडक्ट मार्जिन पर रहेगा, डिजिटल मार्केटिंग की सर्विसेज, वेबसाइट डेवलपमेंट और लीगल सर्विसेज। इसमें आपको मैं बताना चाहता हूँ जैसे कि इसमें कोई भी सेलर को आप ऑनबोर्ड करते हैं, उसका अकाउंट क्रिएट करना, उसकी प्रोडक्ट लिस्टिंग करना, डिजिटल मार्केटिंग की सर्विसेज देना, वेबसाइट डेवलपमेंट करना, ये सब हम करके देंगे बैकएंड में आपके लिए। आपको खुद करने की ज़रूरत नहीं है, ये आप आगे ऑफर कर सकते हो, ये सब हम करके देंगे आपको। तो आपको इसके लिए एक्स्ट्रा मैन पावर रखने की ज़रूरत नहीं है। I think अब आपको ये क्लियर होगा। अब हम आपको बताते हैं franchise earning through an example.
ताकि एग्जाम्पल के थ्रू आपको एक क्लियर आइडिया हो जाएगा कि आप franchise, आप हमारी franchise स्टार्ट करते हैं तो उसके थ्रू आप कैसे अर्निंग कर सकते हैं। जैसे कि केस वन, केस वन में क्या है कि जैसे कोई भी सेलर आपके साथ ऑन बोर्ड हुआ आपकी DROPSHIPPING सर्विस को लेके, मान लो उसने आपका प्लान, आपकी जो जो DROPSHIPPING सर्विसेज हैं वो आपने ऑप्ट की फोर ट्रिपल नाइन की एक साल के लिए, और आपने उसका AMAOZN अनदर मार्केट प्लेसेस पे अकाउंट क्रिएट किया, तो जो आपने अकाउंट क्रिएट किया है उसके बेसिस पे आपके पास पोटेंशियल है फोर्टी थाउजेंड तक का अर्न करने का, except drop shipping services fee and except orders, जो ऑर्डर्स का आपका प्रॉफिट मार्जिन रहता है उसके अलावा। तो अगर यहाँ केस वन में बात करें तो आपके पास फोर्टी फाइव थाउजेंड है एक सेलर से अर्निंग करने का पोटेंशियल ऑर्डर्स के अलावा। अगर इसी में अगर केस टू पे हम बात करते हैं, कोई सेलर आपके साथ ऑनबोर्ड हुआ, उसने आपकी DROPSHIPPING सर्विसेज ली, साथ में उसने वेबसाइट भी आपसे बन क्रिएट करवाई, डेवलप करवाई, तो उस केस में जो वेबसाइट की आपने कॉस्ट रखी ऑन एन एवरेज हम लेके चलते हैं फिफ्टीन ट्रिपल नाइन, वो सेम टू सेम जो आपके पास ऑनबोर्डिंग के ऑनबोर्ड करने के बाद जो पोटेंशियल है पर सेलर अर्न करने का वो है फोर्टी के थाउजेंड। तो यहाँ जो टोटल आपकी अर्निंग हुई एक सेलर से वो हुई फिफ्टी सिक्स थाउजेंड। अगर आप फर्दर मूव ऑन करते हैं केस थ्री पे, जहाँ एक सेलर बोलता है कि मेरे को DROPSHIPPING सर्विसेज लेनी है, अकाउंट मैनेजमेंट आपसे ही करवाना है और मेरे को वेबसाइट भी डेवलप करवानी है, तो वहाँ मान लो आपने एक नो एवरेज प्राइस अपना रखा twenty nine triple nine, means twenty nine thousand nine hundred ninety nine, और सेम टू सेम जो ऊपर वाले दोनों केसेस में आ रहा है कि पर सेलर आप फोर्टी के अर्न कर सकते हैं, तो यहाँ जो टोटल आपकी अर्निंग हुई वही सेवेंटी के थाउजेंड एक सेलर से। तो इन केसेस के बेसिस पे आप समझ पाएंगे कि जो आपकी अर्निंग मॉड्यूल है वो जो मैंने इस एग्जांपल के थ्रू बताया उसमें एक तो जो सेलर आपकी सर्विसेज लेता है वो डिपेंड करता है आपकी सर्विसेज कैसे ले रहा है, तो नॉर्मल उसको नॉमिनल उसको चाहिए कि सिर्फ DROPSHIPPING सर्विसेज ले रहा है, एक चाहता है कि वो DROPSHIPPING सर्विसेज प्लस वो वेबसाइट डेवलप करवाए, साथ में कि DROPSHIPPING सर्विसेज भी चाहिए मेरे को आपसे, आप ही चाहते हो कि आप ही मेरे आप ही मेरा AMAOZN अकाउंट वगैरह मैनेज करें और मेरे को वेबसाइट भी डेवलप करवानी है। कुछ सेलर्स ऐसे होते हैं कि जिनके पास टाइम नहीं होता है, वो इसको एज ए पार्ट टाइम देखते हैं, तो वो मेनली वो इस प्लान्स के लिए जाते हैं। तो अभी जो मैंने आपको बताया ओवरऑल जो बताया, तो यहाँ से भी आप, आप अपनी एक अच्छी अर्निंग जनरेट कर सकते हैं। अगर फर्दर हम मूव ऑन करते हैं जो अर्निंग का, जैसे कि जो सेकंड पॉइंट था उसमें कि आप एग्जाम्पल के थ्रू जैसे कि ऑर्डर्स के ऑर्डर्स के बेसिस आप कैसे अर्न कर सकते हैं। जैसे कि फॉर हम मान लेते हैं कि आपने मार्केटिंग की, आपने एक से दो महीने में हंड्रेड सेलर्स आपके साथ अपने साथ ऑनबोर्ड कर लिए, उनमें से ऑन एन एवरेज मानते चलते हैं चलो हंड्रेड आपने सेलर ऑनबोर्ड किए, उनमें से फिफ्टी काम नहीं कर रहे हैं या फिफ्टी के ऑर्डर्स डेली बेसिस पे नहीं आ रहे हैं, उनमें से फिफ्टी आपके सेलर्स हैं जो रेगुलर काम कर रहे हैं, इनके एक नॉमिनल हम लेके चलते हैं कि उनके दस ऑर्डर आ रहे हैं डेली बेसिस पे।
अगर 50 सेलर्स हैं आपके, उनके 10 ऑर्डर डेली बेसिस पे आ रहे हैं तो आपके डेली के ऑर्डर के 500 ऑर्डर आपके डेली बेसिस पे हो गए। एक नो सेकंड पॉइंट, अगर प्रॉफिट मार्जिन आप लेके चलते हैं, आपने मान लो कि ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ दस रुपये अपना प्रॉफिट मार्जिन रखा है पर ऑर्डर, तो उस केस में 500 ऑर्डर्स के बेसिस पे दस रुपये पर प्रोडक्ट पे मार्जिन पे आपकी पर डे की अर्निंग होगी five hundred, five thousand rupees. अगर एक महीने की बात करें तो फाइव थाउजेंड इंटू थर्टी आपकी एक महीने की अर्निंग होगी डेढ़ लाख रुपए। ये जो मैंने अर्निंग बताई है ये सिर्फ ऑर्डर के बेसिस पे बताई है, इसमें सर्विसेज की कॉस्ट आपकी अलग है जो आप सर्विस आपने ऑफर की थी, तो उसके अलावा आपकी ये है, ये आपकी रेगुलर इनकम रहेगी कि आपने सेलर को ऑनबोर्ड किया उसके बाद रेगुलर इनकम आपकी रहेगी। तो इसके बेसिस पे आप एक सेलर से ऑनबोर्ड करके आप अगर महीने में अच्छे से काम करते हैं तो आप एक महीने में ईजिली फोर टू फाइव लाख की अर्निंग कर सकते हैं। I think आपको अब चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। इन केस कोई भी आपको क्वेरी रहती है तो आप हमारे एग्जीक्यूटिव से कनेक्ट कर सकते हैं। Thank you so much.